gehun ke aate से बनाएंगे ऐसा स्वादिष्ट व टेस्टी नाश्ता जिसके आगे समोसा कचौरी भी फीकी लगेगी। तो चलिए फिर बिना तेल के इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए पहले मैंने ले लिया है एक कटोरी आटा। तो यहाँ पे देखिए मैंने बड़े कटोरी से लिया है तो लगभग डेढ़ कटोरी ये आटा है। साथ ही इसमें हम डाल देते हैं अजवाइन क्रश करके, तो आधा चम्मच आप अजवाइन ले लीजिएगा। स्वाद अनुसार हमें नमक डाल देना है। अब उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड मैंने ले लिया है आधा चम्मच देसी घी। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा देसी घी का यूज़ कर लिया है, बिल्कुल ऑप्शनल है। साथ ही इसमें हम डाल देते हैं आधा चम्मच से कम बेकिंग सोडा। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जितने अच्छे से मिक्स करेंगे उतने ही ज़्यादा टेस्टी हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार होगा। तो बिल्कुल अच्छे से हाथों से मसलते हुए हम इसे परफेक्टली मिक्स कर लेंगे। जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हम अच्छे से डो तैयार कर लेंगे। तो डो हमारा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अच्छे से इसका डो तैयार करेंगे। बहुत ही परफेक्ट और कम तेल का बहुत ही चटपटा नाश्ता है। इस नाश्ते को बनाने के लिए जब भी आपका मन करेगा तो कम तेल का ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता आप बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया डो को अच्छे से सेट कर लिया है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए हम ले लेते हैं चार से पाँच उबले हुए आलू। इसका मैंने छिलका निकाल लिया है। अब इसे फॉक की सहायता से अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हैं या फिर मैसर से भी मैश कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपको कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने मैश कर लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, साथ ही डाल देते हैं आधा चम्मच अमचूर का पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है। साथ ही देखिए यहाँ पे मैंने ले लिया है थोड़ा सा मरीच का पाउडर, बहुत ज़्यादा मैंने नहीं लिया है, थोड़ा सा यूज़ किया है। अब यहाँ पे हम डाल दिए हैं लाल मिर्च का पाउडर, साथ ही डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले हम डाल देते हैं इसमें हरा धनिया। तो फ्रेंड्स हरा धनिया भी डाल दीजिए और कसूरी मेथी हो तो वो भी डाल दीजिएगा, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो मेरे पास था फ्रेंड तो मैंने कसूरी मेथी डाल दिया है। अगर आपके पास कसूरी मेथी ना हो तो स्किप कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीज़ों को मैंने ले लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जितने अच्छे से मिक्स करेंगे ना उतने ही ज़्यादा हमारा टेस्टी ये मसाला तैयार हो जाता है। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है।
अब इस तरीके से मिक्स होने के बाद चलिए फटाफट अब बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं पाँच मिनट हमारे हो चुके हैं और डो भी हमारा काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। तो इसे भी क्या करती हूँ, थोड़ा सा मैश और कर लेती हूँ ताकि जो भी इसमें थोड़े से लम्स हो वो अच्छे से सेट हो जाए। अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे मैं चपाती का लेती हूँ उसी थोड़ा सा ज़्यादा ली हूँ और इस तरह बॉल्स बनाने के बाद हाथों में हम थोड़ा सा आटा लगा लेंगे, अगर इस हाथों में हमारे चिपकेंगे तो। यहाँ पे देखिए चिपक नहीं रहा था तो मैं इसी तरीके से बनाना शुरू कर दे रही हूँ। अब एक चम्मच की सहायता से आप जितना भी स्टफिंग इसमें भरना चाहें उतना आप भर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें फोल्ड कर लेना है, जैसे हम आलू का पराठा भरते हैं सेम वही प्रोसेस है। अच्छे से इसके भर लेना है, जितना भी आप भरना चाहें फ्रेंड उतना भर सकते हैं, दे सकते हैं। इस तरीके से आप इसे फोल्ड करके एक्स्ट्रा जो भी थोड़ा सा आटा रहेगा उसे हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसे थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे, बहुत ज़्यादा इसे हमें प्रेस नहीं करना है। तो इस तरीके से बिल्कुल परफेक्ट आप नाश्ता बना सकते हैं और खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि इसे आप बार-बार बनाना चाहेंगे, खाने का मन हमेशा करेगा, क्योंकि ये कम तेल का चटपटा नाश्ता बनकर तैयार होगा आपका और साथ ही बिल्कुल हेल्थी है, gehun ke aate से बना हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसी तरीके से हमें बनाकर फटाफट तैयार कर लेंगे। तो बहुत ही झटपट सी और अमेजिंग सी रेसिपी है फ्रेंड। तो वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करते रहिए और मेरे चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं दूसरा भी दिखा दे रही हूँ आपको। ऐसे ही फटाफट आप स्टफिंग कम या ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग भरकर तैयार कर सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं दो नाश्ते को देखिए आपको बना के दिखा दी हूँ। तो इसी तरीके से आप आसानी से ये नाश्ते को बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरीके से थोड़ा सा फ्लैट कर देना है। तो फटाफट से इसी नाश्ते को हम ऐसे ही बना के फटाफट तैयार कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कितने ढेर सारे हमारे नाश्ते बनकर तैयार हो गए हैं। तो लग रहे हैं ना बिल्कुल टेम्पटिंग और बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में भी। तो इसी तरीके से देखिए मैंने सारे नाश्ते को बना लिया है। तो चलिए फ्रेंड अब इसे हम करेंगे स्टीम। तो यहाँ पे मैंने फ्राई नहीं किया है, इसे हम स्टीम करते हैं ताकि हमारा नाश्ता बिल्कुल हेल्थी तरीके से बनकर तैयार हो। तो आप एक जाली वाला बर्तन ले लीजिए और उसमें आप थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लीजिएगा, वरना ये चिपकने लगेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से हमने ग्रीस कर लिया है। तो कढ़ाई में मैंने पानी थोड़ा सा रख दिया था, उसके ऊपर हम जाली वाला बर्तन रख लेंगे। अब इसमें जो मैंने बना के रखा था स्टफिंग को उससे हम रख लेते हैं। तो जितना आ सके एक बार में उतना ही डालिएगा, ज़्यादा एक साथ बिल्कुल भी मत भर दीजिए वरना एक दूसरे से चिपक जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इसमें पाँच हमारा स्टफिंग आ चुका है। तो मैंने पाँच रख के इसे मैं ढक देती हूँ। और इसे हमें दस मिनट तक स्टीम करना है। तो इसे गैस का फ्लेम लो करिएगा, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं कीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं दस मिनट बाद काफ़ी अच्छे से हमारा ये बनकर तैयार हो गया है। तो देख सकते हैं इसका कलर बिल्कुल परफेक्ट आया है। तो चलिए फ्रेंड इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो देख रहे हैं बिल्कुल आसान तरीके से निकल जाते हैं। तो मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको सबसे पहले।
तो यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से निकल रहा है। तो बिल्कुल भी चिपके नहीं है और बहुत ही आसान तरीके से ये नाश्ते को आप बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इसी तरीके से मैं सारे नाश्ते को निकाल लेती हूँ। तो बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होती है फ्रेंड। इसी तरीके से देखिए यहाँ पे इन सारे नाश्ते को निकाल लिया है और जो दोबारा में बचा है उसको भी मैं फटाफट से इसमें रख लेती हूँ। तो झटपट से ये नाश्ता सब बनकर तैयार हो जाता है और फटाफट हम इसे खाकर इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा झटपट बनकर तैयार भी हो जाता है। बच्चों के वेकेशंस आ रहे हैं फ्रेंड, तो बच्चे कुछ ना कुछ जिद तो करते ही रहते हैं, तो क्यों ना घर में ही हेल्थी और चटपटा नाश्ता बनाया जाए जो कम तेल का भी हो और बिल्कुल हेल्थी भी हो, बच्चे बाहर की जिद भी ना करें। तो इस तरीके से आप नाश्ता बना सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसे हम थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे ताकि ये थोड़ा सा चपटा हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए सबसे हमें पहले क्या करना है, देखिए यहाँ पे मैंने पैन रख लिया है। पैन में हम थोड़ा सा देसी घी का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने बताया था फ्रेंड, अगर आपको देसी घी यूज़ ना करना हो तो आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर चाहे तो आप थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो ज़्यादा इसमें ऑयल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिएगा। और उसके बाद देखिए इसे अलटते पलटते हुए हमें थोड़ा सा गोल्डन होने तक इसे अलटते पलटते फ्राई कर लेना है। सिर्फ एक से दो मिनट लगते हैं, ज़्यादा नहीं लगने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसी तरीके से हमें अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेना है। तो लग रहे हैं ना बिल्कुल टेम्पटिंग और बिल्कुल हेल्थी नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से इसे मैं फ्राई कर लेती हूँ इसी तरीके से अलटते पलटते हुए। अब इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो देख रहे हैं कितना ज़बरदस्त हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो एक बार फ्रेंड इस नाश्ते को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत ही पसंद आएगा। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी आज की कैसी लग रही है। तो फ्रेंड वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक प्लीज़ कर दीजिएगा और साथ ही कमेंट में हर हर महादेव लिखना बिल्कुल मत भूलिए। और हाँ फ्रेंड्स, आप मेरी रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं ये भी कमेंट में हमें ज़रूर बताइए ताकि हमें भी पता चले कि हमारी रेसिपी कहाँ कहाँ से देखी जा रही है और आपको कैसी लग रही है। और फ्रेंड्स अगर आपको और कोई भी चटपटा कुछ पसंद हो तो अपने अकॉर्डिंग आप बता सकते हैं, मैं बनाने की कोशिश ज़रूर करूँगी। तो इसी तरीके से बनाकर एंजॉय कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.